दोस्तों, career planner स्टूडियो से फिर से आपका एक बार स्वागत है। मैं भूपेश कुमार आपको अचीवर सीरीज में आपका स्वागत करता हूं और आज हम मिलाने जा रहे हैं अपने प्राउड अचीवर प्रशांत तिवारी जी से, जो कि SSC के द्वारा MTS 2019 की परीक्षा में इन्होंने अपना स्थान पाया है। मध्य प्रदेश स्टेट से इनका सिलेक्शन हुआ है। डिटेल इनके बारे में हम लोग इन्हीं के मुंह से सुनेंगे, इन्हीं की जुबानी सुनेंगे, जो कि आपको सफलता की कहानी बने और MTS की स्ट्रैटेजी के बारे में बात करेंगे। तो साथियों, प्रशांत से बात करने से पहले प्रशांत के पारिवारिक पृष्ठभूमि के बारे में मैं आपको बता देना चाहता हूं। प्रशांत के पिताजी एडवोकेट हैं आरा में, और ये आरा जिले के कौन सा गांव?
धमौल गांव से।
धमौल, शाहपुर धमौल गांव के रहने वाले हैं। ये तीन भाई हैं और एक बहन है, और ये सबसे बड़े बेटे हैं अपने प्राउड पेरेंट्स के, और इन्होंने एक बड़ा बेटा, बड़ा संतान होने का बहुत ही अच्छी भूमिका निभाई है कि ये जॉब पाए हैं केंद्र सरकार में, और जिससे कि इनके भाई और बहन भी इनको देखकर इंस्पायर्ड होंगे और आने वाले समय में उनको भी जॉब आराम से मिलेगा, राइट।
एक बहन।
तो प्रशांत, आपको बहुत बहुत स्वागत है स्टूडियो में और बहुत बहुत बधाई है एक अच्छे जॉब पाने के लिए।
Thank you sir. बहुत बहुत धन्यवाद सर।
सेंट्रल गवर्नमेंट का जॉब आपने पाया है, सरकारी नौकरी का, तो आज कैसा लग रहा है आपको?
बहुत अच्छा फील हो रहा है सर।
पेरेंट्स को कैसा लग रहा है?
सर पेरेंट्स बहुत खुश हैं।
खुश है?
हाँ सर, बहुत खुश।
Very good, very good. CPSE परिवार से प्रशांत, आपका कितने दिनों से नाता रहा, कितने दिन से आप यहाँ हैं?
सर CPSE परिवार से लगभग 3-4 साल से नाता रहा है। जो भी हैं हम तो अपने पेरेंट्स और CPSE परिवार के मार्फत ही हैं।
चलो ग्रेट प्रशांत। तो प्रशांत से बातचीत करें, बातचीत को आगे बढ़ाएं, सफलता के टिप्स के बारे में जानें। उसके पहले एक छोटा सा CPSE परिवार की तरफ से token of affection Prashant ji के लिए हम लोग इनको भेंट करने वाले हैं। तो प्रशांत जी, आपको बहुत बहुत बधाई। आप जहां भी हो, जिस कमरे में हो, जरूर ताली लगाइएगा, जिससे ये ताली आपके लिए लगनी चाहिए। तो प्रशांत, ये माला पहनने के लिए लोग बहुत इंतजार करते हैं।
हाँ सर,
हाँ, आज सफलता हो गया, पूर्ण हो रहा है, राइट? आगे और अच्छा करना है। चलो बधाई, वेरी गुड। और ये है आपका सर्टिफिकेट जो आपको अलमुनाई बनाएगा इस CPSE परिवार का, राइट? अच्छा लग रहा है आपको?
बहुत अच्छा लग रहा है।
ग्रेट। तो आइए अब थोड़ा बात करते हैं प्रशांत से इनके सफलता के टिप्स के बारे में। तो प्रशांत, आपका सिलेक्शन MTS के रूप में हुआ है, राइट?
हाँ सर, मध्य प्रदेश सर, जनरल में।
मध्य प्रदेश से। कैटेगरी क्या है आपकी? जनरल है।
हाँ, 86 सर।
स्कोर कितना आया था? 86। MP से हुआ है, डिपार्टमेंट अलॉट हुआ है, MTS 2019 में हुआ है, Right?
हाँ बिल्कुल सर, अभी इंडियन अलॉट नहीं हुआ। Yes sir. हाँ सर।
Very good. तो साथियों, आप देख रहे हो एनुअल रिजल्ट अनाउंसमेंट में CPSE परिवार के MTS में 86 बच्चों का सिलेक्शन हुआ है और हमने प्रशांत जी को आज बुलाया स्टूडियो में आपसे बात करने के लिए, सो that MTS category से भी हम आपको बच्चों से मुलाकात करा पाएं और स्ट्रैटेजी के बारे में जानकारी कर पाएं। CGL 2018 के भी बहुत बच्चों से आपकी मैंने मुलाकात ऑलरेडी करा चुकी है, जो इंस्पेक्टर कैडर या ऑडिटर कैडर में ऑलरेडी जिनका सिलेक्शन हुआ है। तो चलिए प्रशांत जी से डिटेल बात करते हैं कि MTS की परीक्षा पास करने के लिए क्या स्ट्रैटेजी होनी चाहिए?
सर, MTS का एग्ज़ाम पास करने के लिए स्ट्रेटजी ये होना चाहिए कि आपको सारे सब्जेक्ट को बैलेंस करना है और एक्यूरेसी मेंटेन करना है, जिससे कि हम PT में, इसमें एक ही पेपर होता है तो PT में आपको हाई स्कोर करना होता है, तो हमारा उसमें सिलेक्शन हो।
कौन कौन सा विषय होता है,
सर, मैथ, रीजनिंग, इंग्लिश और GK होता है।
कितने कितने प्रश्न होते हैं?
उसमें 100 प्रश्न होते हैं,
और आपका ये कहना है कि 100 प्रश्न होते हैं, ये हाई स्कोरिंग एग्जाम होता है, यानी स्पीड और एक्यूरेसी दोनों पे ध्यान देना होगा, ये आपको कहना है।
100 मार्क्स ध्यान देना होता है।
तो क्या सभी विषय का जो कॉन्सेप्ट है, चैप्टर्स है, उसको क्लियर करना चाहिए या नहीं चाहिए?
बिल्कुल सर, छोटे छोटे कंसेप्ट को भी अपने मेमोराइज करके धीरे धीरे क्लियर करना चाहिए और उसको नोट करके फिर उसको इम्प्रूव करना चाहिए।
Very good. प्रशांत, आपका अनुभव क्या बताता है? बहुत ऐसे विद्यार्थी होते हैं जो तैयारी तो बहुत करते हैं लेकिन फिर भी सफल नहीं हो पाते हैं। एक अचीवर के रूप में आपको क्या लगता है उस विद्यार्थी में जो मेहनत किया था लेकिन फेल कर गया, वो कौन सी गलत चीज़ थी जो उसको नहीं करना चाहिए था जिसके कारण वो फेल करता है?
सबसे बड़ा कारण ये है कि आने वाले रिसेंट एग्जामों में सब पैटर्न थोड़ा थोड़ा चेंज हो रहे हैं, क्वेश्चन बनाने के तरीके चेंज हो रहा है, तो अपने आप को सबसे पहले अपडेट करिए। सिस्टम के साथ अपने आप को अपडेट नहीं कीजिएगा तो सिस्टम आपको ऑब्सोलीट कर देगा। सो आपको अपडेट करना हो।
ग्रेट, तो अपडेट करना होता है। cpac परिवार में प्रशांत आपको बहुत चीज़ ऐसा चीज़ पढ़ाया गया है जो ssc की परीक्षा से ताल्लुकात नहीं रखता है, जैसे कि पर्सनालिटी डेवलपमेंट प्रोग्राम करना, जैसे कि प्रोजेक्ट्स करना, जैसे कि साहू के बारे में बात करना, इसको एग्जाम से कोई लेना देना डायरेक्ट नहीं है। तो क्या आपको लगता है कि इसको यहाँ की पढ़ाई से जो शिक्षा दी गई इसको हटा दिया जाए या बहुत काम का चीज़ है?
नहीं सर, ये सबसे बड़ा, ये रिटेन से भी अधिक ये इम्पोर्टेंट है, क्योंकि PDP के से आपको आपके अंदर एक कॉन्फिडेंस आता है जो कि आप किसी चीज़ को डिलीवर कर सकते हो या फिर उसको मेमोराइज़ कर सकते हो। बहुत सारे तरीके होते हैं कैसे आपको परफॉर्म करना है, क्या बोलना है, प्रेजेंटेशन होता है, डिबेट होता है, GD वगैरह होता है, तो आपको आगे चल के बहुत हेल्प करने वाला है।
तो आपको लगता है कि इसको हटाना नहीं चाहिए?
नहीं सर, बिल्कुल नहीं।
<laughs> अच्छा, जैसा कि अनाउंसमेंट हम लोग कर चुके हैं कि cpac परिवार में अलायंस क्लब डिवीजन में वर्किंग प्रोफेशनल्स के लिए भी क्लब ऑनलाइन मोड में स्टार्ट होने जा रहा है इसी बहुत जल्द, तो क्या आप उसके पार्ट बनेंगे?
बिल्कुल सर, श्योर बनेंगे।
क्या उससे फायदा, क्यों बनेंगे, क्या फायदा मिलेगा?
फ़ायदा एक तो गवर्नमेंट जॉब हमको मिल गया, कम से कम तो एक बेस हो गया। उसके बाद से प्रिपरेशन करने के लिए जो वर्किंग प्रोफेशनल के लिए होगा तो ये ऑनलाइन हम लोग को बहुत हेल्प करेगा, जिससे हम लोग रेगुलरिटी मेंटेन करेंगे और जुड़े रहेंगे, जो कि हमारे अलायंस क्लब परिवार करते आया है।
तो पूरा सफ़र जो आपने यहाँ पे 3 साल बिताया यहाँ पे हम लोग के साथ, कितना लगाव हुआ, क्या लगा, क्या कैसे यहाँ के जो आपने अपने आंखों के सामने बहुत बच्चे को देखा, बहुत सम्मान समारोह देखा, बहुत बच्चे को पास करते हुए देखा, और आज आपको भी सफलता मिली। तो एक चीज़ बताइए कि cpac परिवार में जो शिक्षा मिली, जो एक्टिविटी कराई गई, जो पढ़ाई, जो माहौल यहाँ दिया जाता है आप जैसे बच्चों को, ये पूरे हिंदुस्तान में कैसे अलग है, क्या लगता है आप?
ये अलग इसलिए है क्योंकि यहाँ पर किसी बच्चे को होपलेस नहीं होने दिया जाता है। आपका रिजल्ट नहीं आया तो हम यहाँ के जो मेंटर है सर हैं, बाकी टीचर्स हैं और जो हम लोगों के क्लब मेट्स हैं, वो हेल्प करते हैं, आपको समझाते हैं कि ऐसे प्रिपेयर करो, इस बार ये कमी रह गई थी, इसको तुम इम्प्रूव करोगे तो अगला बार तुम्हारा सिलेक्शन निश्चित हो जाएगा। तो ये सबसे बड़ा फैक्टर होता है किसी चीज़ को बूस्टअप करने के लिए और आपको हेल्प करता है।
Thank you Prashant, studio में आने के लिए, लोगों से बात करने के लिए, इतने हज़ारों बच्चों को मोटिवेट करने के लिए, रास्ता दिखाने के लिए, और उम्मीद करेंगे कि आप सीजीएल की परीक्षा भी क्रैक कर लें।
Thank you, thank you, thank you, thank you, thank you.
Thank you very much.